शुष्प खेल जाब हैं उनसे पूछते हैं कि दरशल बिहार में चुकि दूसरी बार वो पहुच रहे हैं और पार्टी में लगातार उनको स्टार कैंपिंग बनाया हुआ है अलग अलग राच्यों में बिहार में आपको कैसा लग रहा है पहले बार जो इलेक्संग ठीम सांग है उसके अले प्रेस तांसिंस किया था और प्रत्रम और तीती चरण की चुनाओं में यहां आना हुआ दूती चरण की चुनाओं में मजप्रिस रइचथिस गड़ मेरा यहां कि लोग बहुत मेहनद कसे हैं पूरे देश में यहां के चाहे कारीगर हो चाहे कुसर स्रमिक हो चाहे ओई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई- कि जब चुनाओं शुरू हुआ तो लग रहा था कि इंडिये के पक्षे में माहौल है लेकिन जैसे जैसे प्रचार बढ़ते गया लोगों के रूजहान दिखाई देने लगा और अब महागडबंधन के तरफ इसपस्ट रूजहान दिखाई दे रहा है प्रतमा और दिती चर में क्लेंशिप महागडबंधन के दिखाई दे रहें तिसरे चरन के चुनाओं है और यह बहुत ही निर्नायक होगा तो इसलिए इस चरन की चुनाओं का भी अपना बहुत महप्त है और तीसरे चरन में पहले ही गडबंधन मजबूत रहा है तो इसमें तो हम लोग एक बुपेश बखेल जा रहे हैं प्रचार में मैं तो पुर चीज ये है कि रहूल गांधी का कलशो हुआ थो तो रहूल गांधी ने 36 गड़ का सिक्र किया था और सवाल उठाया था कि जब भी ये खेती किसानी वाला इलाका है तो यहां कि किसानों को 1000 रुपे में धान क्यों बिचना पड़ता है जबकि 36 गड़ में वो 2500 रुपे में बिखता है तो 2500 रुपे बेचने का जो मॉडल है कॉंग्रेस पार्टी उसको अलग-अलग राज्यों में जहां भी बरस के खड़ा करने की कोशिश कर रही है कि दरसल जो विकास होता है वो किस तरह से व्रति केंद्रित होता है और ये जो विकास है ये सही माइने में विकास है हम चलेंगे अलग-अलग जगा उनकी रैलियां हैं उन रैलियों को भी कवर करेंगे मितलांचल में उनकी दूनों रैलियां हैं और दिल्चस्प होगा कल जो उनों ने रूट शो किया था वो काफी हिट रहा था बड़ी संख्या में पबलिक थी और पबलिक ने अच्छा रिस्पॉंड किया था तो आगे भी बात्चित का सिलसिला जारी रखेंगे और जब रैली होगी तो रैले भी आपको दिखाएंगे आप बने रही हैं हमारे साथ